हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे 108 करोड़ के बाय बैक के बारे में, Tata MOTORS के न्यूज़ के बारे में, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के बढ़िया न्यूज़ के बारे में, एट रुपीज़ dividend और कुछ नया IPO के अपडेट के बारे में। तो ये वीडियो काफ़ी अहम होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो पूरा आप ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, फर्स्ट टाइम अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, Tata MOTORS के शेयर होल्डर्स के लिए एक बढ़िया खबर हम कह सकते हैं, बट जो गाड़ी खरीदने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत वाली बात आ सकती है। तो यहाँ पर जो खबर यही है कि Tata MOTORS हाइक करने वाली है प्राइसेस को फॉर देयर पैसेंजर व्हीकल्स, और ये अगले महीने से चालू हो सकता है। तो ये अपने आप में एक बड़ी न्यूज़ है एंड डेफिनेटली याद रखिएगा, जब भी कोई ऑटो कंपनी अपने प्राइजेज इंक्रीज़ करने की बात करती है तो स्टॉक फोकस में भी आ जाता है और मोस्ट लाइकली बढ़ने के चांसेस भी होते हैं। तो Tata MOTORS ने यही कहा है, या फिर बेसिकली सोर्सेज हम यही कह सकते हैं कि जो Tata MOTORS है वो हाइक करने वाले हैं अपने पीवी सेगमेंट के प्राइसेस को। नेक्स्ट मंथ से ये हो सकता है कि चालू हो जाए, और जो मॉडल रेंज जिसकी बात होती है वो हो सकता है कि फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2023 के प्राइसेस जो है वो स्टार्ट हो जाए। तो ये दोस्तों माना जा रहा है। जो रिवाइज प्राइसेस है वो क्यों यहाँ पे चेंज होते हुए देखने को मिलेंगे, वो चेंज होंगे ड्यू टू कमोडिटी प्राइसेस जो हाई रहे हैं most of the part of the current year. ये दोस्तों कहा जा कहा गया है Shailesh Chandra, managing director passenger vehicle electric vehicle Tata Motors. तो ये डेफिनेटली न्यूज़ निकल के आई है। Tata MOTORS के ऊपर आज एक और न्यूज़ निकल के आई थी जिसमें जे एल आर के सेल्स की बात हुई थी, और जे एल आर के दोस्तों जो सेल्स है वहाँ भी एक इंक्रीज देखने को मिला है। तो ये भी अपना आप एक बड़ी बात है। जे एल आर के सेल्स जो है वो ज़्यादा नहीं, बट दोनों Y O Y as well as on Q on Q दोनों में दोस्तों इंक्रीज़ करें। तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है कि देखिए दोनों के सेल्स भी बढ़ते हुए देखने को मिले, वाई ओ वाई और क्यू ऑन क्यू। और ये कह सकते हैं कि अपने आप में एक बड़ी बात है कि जे एल आर के आंकड़े जो है वो आपको अब बढ़िया आते हुए देखने को मिल रहे हैं, क्वार्टरली एंड क्वार्टरली नहीं, मंथ ऑन मंथ, माफ़ करेगा, या ये मंथ ऑन मंथ है, तो मंथ ऑन मंथ भी बढ़िया है प्लस वाई ओ वाई भी बढ़िया निकल के आया है। तो ये अपने आप में एक अच्छी बात है। और अगर जे एल आर बढ़िया कर जाता है तो देखिए Tata MOTORS की मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। ये ज़रूर Tata MOTORS ने कह रखा है कि वहाँ पर वो अभी अपना प्रोडक्शन कम करने वाली है, बट ये है कि जे एल आर अगर दोस्तों सही चल गया तो डेफिनेटली Tata MOTORS का स्टॉक भी जो है वो बढ़िया आपको चलता हुआ नजर आएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के बारे में। तो दोस्तों इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने 95% मार्केट शेयर जो है वो वापस से रीगेन या फिर रीटेन कर लिया है। तो यहाँ पर दोस्तों IEX के आज नवंबर के इलेक्ट्रिक वॉल्यूम के आंकड़े निकल के आए एंड डेफिनेटली वो इंपॉर्टेंट क्यों है, बिकॉज IEX जो है वो बढ़िया नहीं कर पा रहा था, लेकिन जो real time electric market achieved उन्होंने किया है almost 1407 M U volume during the month, registering seven percent Y O Y growth. तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी न्यूज़ है कि IEX ने इस प्रकार के दोस्तों नंबर्स निकाले हैं, और ये जो नंबर्स है ये कह सकते हैं काफ़ी बढ़िया भी आते हुए नज़र आए हैं।
और भी अगर हम इसमें आप देखेंगे तो यही है कि जो टोटल इलेक्ट्रिसिटी के वॉल्यूम जो ट्रेड हुई है नवंबर 2022 में वो करीबन 7392 एमयू की होती हुई देखने को मिली है, करीबन 9% का इंक्रीज दिखाता है सालाना। जो ओवरऑल वॉल्यूम है ज़रूर वो रिड्यूस हुई है 16% सालाना, बट ये है कि जो कॉरस्पॉन्डिंग मंथ है लास्ट ईयर का वहाँ पे एक्सेप्शनली हाई आरईसी के वॉल्यूम्स आए थे जिसमें 24.4 lakh to fulfil the pent up demand, इसीलिए वो 16 मंथ का जो गैप था वो ट्रेडिंग का। बट ओवरऑल यहाँ पर कह सकते हैं कि इंप्रूव हुआ है, इंप्रूव कोल इन्वेंट्री के कारण भी हम कह सकते हैं कि यहाँ पर बढ़िया नंबर्स आते हुए देखने को मिले। और according to the power demand data publish by the national load dispatch centre, जो एनर्जी कंजम्पशन है वो करीबन 113 BU पे रहता हुआ देखने को मिला है ड्यूरिंग नवंबर 2022, जो करीबन 13% का सालाना बेसिस पे इंक्रीज दिखाता है। तो ये एक अच्छी बात है कि हाँ इस प्रकार के दोस्तों नंबर्स जो है वो आते हुए देखने को मिले। Term ahead market comprising intraday, contingency, daily and weekly contracts and LDCs traded 547 MU during the month, growing by an impressive 81% on YOY basis. तो इस प्रकार के दोस्तों नंबर्स IEX के आते हुए देखने को मिले एंड डेफिनेटली इस प्रकार के नंबर्स एक एनकरेजमेंट भी लाते हैं। दूसरी बात क्या है कि IEX ने अपना BUYBACK भी अनाउंस कर रखा है, तो उसके लिए भी हम कह सकते हैं कि स्टॉक जितना पास जाता हुआ नजर आएगा उतना ही बढ़िया है प्राइस के। अब बात करते हैं दोस्तों 108 करोड़ BUYBACK के बारे में। तो BUYBACK कौन ला रही है? BUYBACK ला रही है दोस्तों कॉस्मो फिल्म्स। कॉस्मो फिल्म्स का शेयर BUYBACK आने वाला है आ, और ये जो होगा वो पूरे 108 करोड़ का BUYBACK होने वाला है at a price of rupees 1070 पर शेयर। ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है, 800 रुपये के करीबन शेयर ट्रेड करता है। 1070 का BUYBACK जो है वो कंपनी ला रही है फॉर थ्रू टेंडर रूट। अब ये एक अच्छी बात है, टेंडर रूट के द्वारा जब भी दोस्तों BUYBACK आता है तो ये होता है कि शेयर आपसे परचेस कर ले आते हैं और एग्जैक्ट वैल्यू पे आपको पैसा मिलता है, तो ये अच्छी बात है। फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर बहुत नज़दीक भी आने वाला है BUYBACK, तो ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि फोर्टीन दिसंबर रिकॉर्ड डेट है, इसीलिए इस वीडियो में इसको यहाँ पर कवर किया कि काफ़ी नज़दीक जो है वो अब कॉस्मो फिल्म्स का BUYBACK जो है वो आपको आना आता हुआ नजर आएगा। एंड डेफिनेटली अगर आप कंपनी को देखेंगे एंड फ्रेंड्स, अगर आप कॉस्मो फर्स्ट को देखेंगे भी ओवरऑल लास्ट एक महीने में जो मूव आया वो 10% का है, लास्ट छः महीने में स्टॉक ज़रूर 30% गिरा है, लेकिन ऑल टाइम्स के रिटर्न्स पे अगर हम नजर डालते हैं तो वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। Twenty four thousand nine hundred fifty nine percent के कॉस्मो फर्स्ट ने आपको रिटर्न्स कमा के दिए। तो ये है कि यहाँ कंपनी बढ़िया कर रही है। अभी ज़रूर थोड़ा सा आपको एक लास्ट एक ईयर का साल कुछ खास नहीं रहता हुआ देखने को मिला, जो पर्टिकुलरली ऑलमोस्ट हर शेयर में ऐसा होता हुआ देखने को मिला है, बट क्योंकि कंपनी को पता है कि उसकी वैल्यू क्या है इसीलिए वो वो बाय बैक लेके आ रही है, तो ये अपने आप में एक अच्छा संकेत है। एंड स्टॉक अपने बावन हफ्तों का हाई करीबन 849 पे भी अगर आप देखेंगे कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, तो इसी प्रकार का स्टॉक चल रहा है। बट ये है कि यहाँ बढ़िया ही है, अच्छा बाय बैक आता हुआ देखने को मिल जाएगा।
अब बात करते हैं दोस्तों dividend के ऊपर। तो दोस्तों केमिकल स्टॉक ने डिक्लेयर किया है आठ रुपये का dividend और दोस्तों जो नाम है इस कंपनी का वो है Sukhjeet starch chemicals. 697 crore की मार्केट कैप की कंपनी है और अब कंपनी के द्वारा एट रुपीज़ का dividend यहाँ पर अनाउंस कर दिया गया है। इंटरिम dividend एट रुपीज़ का अनाउंस किया गया है और जो रिकॉर्ड डेट कंपनी ने रखी है वो दोस्तों फिर थर्टीन ट्वेल्व यानी तेरह दिसंबर इसकी रिकॉर्ड डेट है, यानी बारह आप बारह तारीख को एक्स डेट जो है वो रहती हुई नजर आएगी फॉर द dividend. तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि आठ रुपये का dividend यहाँ पे मिलता हुआ देखने को मिलेगा। एंड जो कंपनी का नाम है सुखजीत स्टार्च केमिकल्स लिमिटेड, एक स्मॉल कैप कंपनी है जिनके द्वारा बाय dividend की अनाउंसमेंट की गई है जो केमिकल इंडस्ट्री को कैटर करती है। अब दोस्तों जो बात करेंगे हम आखिरी एक नए IPO अपडेट के बारे में, तो Abans holding लिमिटेड के द्वारा का IPO जो है वो आने वाला है from twelfth of December to fifteenth of December. Again एक मेन लाइन इशू फिर से आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। एंड Abans holding लिमिटेड दोस्तों इसका नाम है। कंपनी का काम क्या है? कंपनी दोस्तों वैसे 2009 में चालू हुई थी और एक financial services, gold refining, jewellery, commodities trading, agriculture trading, warehousing, software development, real estate, इस प्रकार की कंपनी है। तो जो कंपनी है वो रिप्रेजेंट करती है financial services arm of the Abans group. तो इस प्रकार का दोस्तों कंपनी का काम है जिसका काम NBFC services, global institutional trading and equities, commodities, foreign exchange, private client stock broking, depository services, asset management services, investment advisory services, wealth management services to corporates, institutional and high net worth client यानी एच एन आईज। सो दोस्तों Abans holdings के द्वारा अपना IPO आने वाला है, जो फाइनेंस बिजनेस हम कह सकते हैं, जिसका IPO का मतलब कंपनी जो आ रही है वो फाइनेंस की आने वाली है। फाइनेंशियल्स की बात करते हैं तो फाइनेंशियल्स तो डेफिनेटली बहुत कुछ खास नहीं है। सत्ताईस सौ करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू आया था, आ, उसके उस समय कंपनी का मुनाफा ऑलमोस्ट चालीस करोड़ का था। उसके अगले साल तेरह सौ करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू रह गया, पैंतालीस करोड़ का मुनाफा आया। उसके अगले साल कंपनी का रेवेन्यू सिक्स फोर्टी सिक्स करोड़ का रह गया, सिक्सटी वन करोड़ का मुनाफा आया। और अब अगर आप देखेंगे for the thirty first August twenty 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 two, two eighty eight crore का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया है, उनतीस करोड़ का कंपनी का यहाँ पर मुनाफा आया है। बट ये है कि कंपनी का रेवेन्यू लगातार आपको डिप होते हुए देखने को मिल रहा है, बट प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही है। कंपनी के बोरोइंग लगातार कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं, बट यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू गिरता जा रहा है। तो ये थोड़ी सी फाइनेंशियल अजीब हम कह सकते हैं। ला क्यों रही है कंपनी अपना IPO? ताकि कुछ इन्वेस्टमेंट कर सके अपनी NBFC subsidiary Abans finance private limited में। और कह सकते हैं अब कंपनी अपना IPO लेकर आएगी और IPO जो होने वाला है फ्रेश इशू होगा और ओएफएस रहेगा। फ्रेश इशू जो है वो दोस्तों यहाँ पे करीबन थर्टी एट लाख शेयर्स का है और नाइन्टी लाख शेयर्स का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ऑफर फॉर सेल है। तो इस प्रकार से कंपनी जो है वो अपना IPO लेके आ रही है। अब देखना होगा कि किस प्रकार से काम करता है, क्योंकि जो नंबर्स है वो डेफिनेटली बहुत खास नहीं है, बट ये है कि इसमें रिटेल कैटेगरी को not less than sixty percent, तो रिटेल कैटेगरी के लिए बड़ा पोर्शन जो है वो रखा गया है, not less than sixty percent of the offer. तो इस प्रकार से दोस्तों ये IPO आता हुआ नजर आएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, बात की काफ़ी सारे अपडेट्स के बारे में। तो होप सबको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.